पानी के बीना पानी के कारण से कि चालिस जाते जाते जो है कभी कमर पूरा धर ले रहा है कभी पूरा गुठना धर ले रहा है जल ही जीवन है और जल के बीना जीवन की कलपना नहीं की जा सकती है लेकिन आज हम आपको ले चलते हैं एक ऐसे पंचायत में लोहा पंचायत कहलाता है और करकुटा गाउं है जो जमूई जिला में है कई इसे गाउं हैं दरजनों गाउं हैं तस्वीर में जो लोग दिख रहे हैं यह उसी जल का प्रभाव है इस गाउं का जल जो इनके जिंदगी को प्रभावित कर चुका है गाउं के बच्चों का भी जीवन इसके जल से प्रभावित होने लगे है यहां दिख रहे लोग पूरी तरह affected है आप इनके सारेजिक परिवर्तन को आसानी से देख सकते है यहां के लोगों की माने तो ऐसी इस्थिती यहां के पेजल की बजासे है यहां के लोग ऐसे पानी पीने को मजबूर है पेजल समस्या को लेकर यहां के लोगों ने काफी आवाज उठाई लेकिन कोई ठोस बिवस्था नहीं हो सकी दस साल पहले यहां फ्लोराइड मुक्त जल के लिए वाटर प्लांट लगाया गया लेकिन फिलहाल दो साल से वो भी मिर्त प्राय हो गया है फलता यहां के लोग उसी दूसीत जल को पीने के लिए मजबूर है नतीजा पूरा का पूरा गाउं आज इस पानी की बजा से जवानी में ही बुढ़ा होते जा रहे हैं नजर डालते हैं आज की इस रिपोर्ट पर आखिर पानी के बारे में इहां के लोग क्या कहते हैं और किन परेसानियों से गुजर रहे हैं आईए डालते हैं एक नजर का नाम हुआ? पवन कुमार साँ कौन गाउं है यही? कौन काउं है? कुरकुट्टा कौन कुरकुट्टा गाउं लोहा पंचायते हैं लोहा पंचायते अच्छा यह क्या परेसानी हो गई है आपको? परेसानी यही है सर पहला नमर में जो है परेसानी है पानी से दान्त भी सादा साड़ाता है उसके नमर दूसरा नमर में तान ज्यादा दरत भी करता है। कमर। कमर। तिसरा नम्बर में ना सर्गोड चलते चलते गिर जाता है। चौथा नम्बर में पानी तो लाल निकल रहा है। और पचमा नम्बर में यहाँ पानी रख देता है बलती में मने दूग, घंटा या ज्यादा नहीं लगेगा लल हो जाता है खाना अनाज नहीं धसता है और परिशानी से तबियत भी खराब हो जाता है यह कब से आपको पता चलना सुरू होता है जिसे पता हमको हो रहा है लगभगे 20 साल से हमको ज्यादा परिशानी कर रहा है अभी आप यहां पर से होता है और धीरे पर ठीडियों पर 11 लेड लग जाता है हम्या पर इस इक पर सुर्मिलें वार्ट है曲 पर होने लग जाता है हम यहां पर इसी आपको देखाराना है यह आपका नाम क्या हुआ रोहित इसके बात्षा कने लोग उन्हें तूर रखना हुआ है यहां रह जाते हैं जो यहां रहा जाते हैं मजबूरी यह फ्लोराइड युक्त जो जल पीने के वज़े से इनका हुआ है और ये पूरा पैर टेढा हो गया है ऐसी ही इस्तिति गाउं के लगभग सभी लोगों की है ज्यादा तर लोगों की है तो आप देख सकते हैं ये पैर की स्तिति कैसी हो जाती है ये देखिए ये हम दिखा रहे हैं आपको लोहा पंचायत है जमुई जीला के सोनो परखन में प सब्सक्ति गाउन हें ये डिएधान कामरा पेर में बहुत ज़्यादा दर्द है पानी के कुरण से इसा हो रहा है यह सब्सेल ना सब्सक्यद द्धार संसेल सीयुक्त, छुम हमें किसी है बना में सब्सकारों कुझे सकता स überzeugब करने हैं градुटि पता थी संबु कई हमें यहां कोई देखने वाला नहीं है हम लोग क्या करें जो पानी की चलता है यह जो मतीन यह लगाया गया है पानी पीने का जू वो भी खराब है ज़ मुखिया नहीं था तो भी सार्विनी जीवन से जुड़ा था और ये 2005 की घटना है जब मैं एक NGO के थुरूप PSD से जुड़कर 140 से समधिक काईज कर रहा था उन दिनों जमवी टॉन हॉल में एक बैठक हुई थी उसमें PSD के मंत्री भी आई हुई थी वही पानी जो पेजल है उसकी गुनवत्ता पर बात चल रही थी कि किस तरह गुनवत्ता में कोई दोस आने के बाद किस तरह उसमें बदलाव आता है तो उसी में एक मामला है था कि जल में जब फ्लॉराइड की मात्रा अतधिक हो जाती है तो फ्लॉरोसिस नमक बीमारी हो जाती है और जब फ्लॉराइड होता है जब बीमारी फ्लॉरोसिस होती है तो सीधे हड़ी को परभावित करता है हड़िया सरीर का तेड़ी-मड़ी होने लगती है दांत पृले हो जाते हैं सरीर में डर्द होता है कमर में धर घुटना में दर यह बीमारी होती है तो जैसे ये जानकारी मुझे मुझे मली जंबुई में उस बैठक में तो मेरा दिमाग और कुरकुटा मेरी नजर दोड़ गई इस प्लांट के अलावे भी तीन प्लांट लगाए गया लेकिन सरकार ये जो समस्या आई है बहुत बड़ी समस्या है चुकि ये पिड़ी दर पिड़ी लोग रोग रस्त होते जा रहे हैं परिसानी तो अभयंगर है तो ये जो समस्या आई उसके लिए सरकार के अस्तर परियास तो हुए लेकि मुकमल परियास नहीं हुआ मुकमल परियास होता तो हम समाधान तक पहुँच पाते